पिछले दिनों राजस्थान के जोधपुर जैसलमेर क्षेत्रों में हुई अचानक वर्षा से जीरा की फसल आंशिक रूप से प्रभावित होने की आशंका है। इससे बाजार पर मनोवैज्ञानिक असर पड़ने लगा है। गुजरात की ऊंझा मंडी में नए माल सहित पुराने की आवक बढ़ने के बावजूद जीरे का भाव कुछ तेज हो गया है। वहीं दिल्ली के थोक किराना बाजार में पिछले दिनों जीरे का दाम साढ़े छब्बीस हजार से साढ़े सत्ताईस हजार रुपये प्रति क्विंटल पर स्थिर बना रहा। दरअसल गुजरात में फसल की हालत संतोषजनक बताई गई है, जबकि वहां बिजाई क्षेत्र में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है। इधर जीरे का रकबा राजस्थान में भी बढ़ा है, इसीलिए थोड़े बहुत नुकसान से कुल उत्पादन पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन तात्कालिक प्रतिक्रिया के चलते बाजार कुछ मजबूत बना हुआ है। जानकारों के मुताबिक मौसम विभाग ने चालू सप्ताह के शुरू के तीन दिनों के दौरान राजस्थान सहित उत्तरी भारत के कई राज्यों में बारिश होने के साथ कहीं कहीं ओले गिरने का भी अनुमान व्यक्त किया था, जिसके चलते राजस्थान में वर्षा हुई। इससे जीरे की फसल को कुछ हानि होने का डर है, लेकिन वास्तविक नुकसान का आकलन होने में कुछ समय लग जाएगा। उधर ऊंझा मंडी में जीरे की अच्छी आवक हो रही है और स्थानीय डीलर्स और व्यापारी तथा निर्यातक इसकी खरीद में दिलचस्पी भी दिखा रहे हैं, जिससे कीमतों में मजबूती का माहौल बना हुआ है। वहीं जानकारों के अनुसार चालू सप्ताह के शुरू में हुई वर्षा से राजस्थान में जीरे की बिजाई वाली फसल को फायदा होने की उम्मीद है, मगर अगेती बिजाई वाली फसल को इससे कुछ क्षति हो सकती है। इस नुकसान की समीक्षा की जा रही है। इसी बीच ऊंझा मंडी में जीरे की औसत दैनिक आवक बढ़कर सत्रह से अठारह हजार बोरी पर पहुंच गई है, लेकिन फिर भी कीमतों में नरमी का रुख नहीं आया। पिछले साल की दूसरी छमाही के दौरान जीरे का भाव उछलकर अपने ऊपरी स्तरों पर पहुंच गया था, जिसके मुकाबले दाम अब लगभग आधा घट गया है। वहीं मार्च में नए माल की जोरदार सप्लाई होने से जीरे के कीमतों पर दबाव कुछ बढ़ सकता है, लेकिन यदि निर्यात मांग मजबूत बनी रही तो कीमतों में ज्यादा नरमी नहीं आएगी। वहीं चालू महीने में यानी फरवरी के अंत तक ऊंझा में जीरे की दैनिक आवक बढ़ते हुए तीस हजार बोरी तक पहुंच जाने की उम्मीद की जा रही है। आपको बता दें कि चीन में भारतीय जीरे की फिलहाल अच्छी मांग निकल रही है, जिसके चलते बाजार जानकार उम्मीद लगाए बैठे हैं कि आने वाले दिनों में जीरे की कीमतों में निर्यात मांग के चलते और तेजी बन सकती है। Bureau report, market times TV.